देश की परतिष्ठित जवाहललाल नहरू इन्वर्शेटी की पूर्व छात्रसंग अध्यक्ष और CPI नेता कन्हिया कुमार समेत 9 अन्य लोगों के खिलाफ देश द्रोह का मुकदमा चलाए जाने की मंजूरी दिल्ली सरकार ने दे दी है इसके बाद ट्वीटर पर अब लोगों ने पृत करियाए दी इसमें कुछ लोगों ने केजरीवाल सरकार को घेरा है तो कुछ केजरीवाल के समर्थक ही केजरीवाल सरकार पर सवाल खड़ा कर रहे हैं इस मामले को लेकर दिल्ली बीजेपी के निता और दिल्ली सरकार के पूर्व मंतरी कपल मिश्रा ने कहा कि केजरीवाल को आखिर टुकडे टुकडे गैंग की फाइल को पास करना पड़ा आज ही जेनु स्टुडेंट इूनियन ने केजरीवाल के खिलाप प्रोटेस्ट किया और गुस्से में केजरीवाल ने ये फाइल किलियर कर दी इससे साफ है कि ये काम कितना आसान था और केजरीवाल जान बूच कर इतने लंबे समय से देश दुरहियों को बचा रहे थे हम इस फैसले का स्वागत करते हैं हम इस मामले पर मांग कर रहे थे जिसमें केजरीवाल सरकार ने मंजूरी दे दी अब कानून को अपना काम करने दे हलकि सबसे चौकाने वाला बयान आम आदमी पार्टी और केजरीवाल समर्थक का सामने आया विशाल ददलानी जो आम आदमी पार्टी के कटर समर्थक माने जाते हैं उन्हेंने केजरीवाल की फैसले पर दुख जताया है डडलानी ने ट्विट करती हुए कहा कि आम आपनी पार्टी ने सरकार की गलतियों की आलोचना करने वाली लोगों की रूप में शुरुवात की आपके अधिकांश समर्थक अब भी वही लोग हैं और अब भी वही काम करते हैं हम में से कुछ बड़े जोखिम में हैं हम उस राजनितिक परंपरा का भी तिरसकार करते हैं जो महज ओट, शवी और फायदे को लेकर सही और गलत का फैसला करती है डडलानी ने कनिया कुमार सहीत अन्य शातरों के खिलाफ देश द्रोह चलाए जाने के फैसले की खवर को ट्वीट करते हुए लिखा कि यह सरासर गलत है केजरिवाल से नाराज डडलानी ने कहा कि कनिया कुमार गिरपतार होने से पहले क्या कह रहा था आप खुद देखें मुझे बताएं कि क्या इसमें कोई देश बिरोधी बातें सुन रहे हैं आपको यहां यह भी बता दें कि द्रलानी आम आदनी पार्टी के कटर समर्थक माने जाते हैं इसी के साथ केजरिवाल का एक टूइट इस समय सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है जिसमें केजरिवाल कनिया कुमार के भाषन की तारीफ कर रहे थे इसी को लेकर कई लोगों ने केजरिवाल पर हमला भी भोला खिचाई भी की दरसल दिल्ली में हुई हिंसा में आपके समर्थक का नाम आने से कहीं न कहीं आम आद्मी पार्टी को छवी खराब होने का डर भी सता रहा होगा वज़ा जो भी रही हो कनिया कुमार पर मुकदमा चलाए जाने की मंजूरी दिये जाने से कुछ लोग केजरिवाल के इस फैसले का सम्मान कर रहे हैं तो कुछ केजरिवाल पर ही हमला बोल रहे हैं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें सेर करें और यची तमाम खबरों को देखनी के लिए हमारे चैनल परियावरन पोस्ट को सब्सक्राइब करना ना भूले